Hello students, welcome to our YouTube channel Padho India. आज इस वीडियो में हम करेंगे क्लास फिफ्थ की EVS की वीक 14 की वर्कशीट, जिसमें हम करेंगे Chapter 14 When the Earth Shook, जब धरती कांपी। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करना। क्वेश्चन नंबर 1 में फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं। फर्स्ट देखिए, the shaking of earth is known as earthquake. पृथ्वी के हिलने को अर्थक्वेक या भूकंप कहा जाता है। In case of an earthquake hide under a strong thing and hold it. जब भूकंप आए तब हमें किसी मजबूत चीज़ के नीचे छिप जाना चाहिए और उसे मजबूती से पकड़ लेना चाहिए। Earthquake is a natural disaster. Earthquake यानी भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है। Excessive rainfall can lead to flood. ज़्यादा बारिश होने से बाढ़ आ सकती है। Shortage of food can lead to drought. Shortage of food का मतलब होता है खाने पीने की कमी। खाने पीने की कमी जब होती है तो उसे हम सूखा या अकाल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में आपको इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। फर्स्ट देखिए, what would you do if an earthquake occurs. जब एक भूकंप आता है तब आप क्या करेंगे? बच्चों, जब भूकंप आता है तब हमें किसी मजबूत चीज़ के नीचे छुप जाना चाहिए। वो चीज़ कोई मेज़ हो सकती है या फिर हमें किसी बाहर ओपन प्लेस में यानी खुली जगह में आ जाना चाहिए। We should not use lifts, और हमें लिफ्ट का इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए। आंसर हम लिखते हैं, when earthquake occurs we should hide under a strong object like table और we should come out in an open space. We should not use lifts. Question का बी पार्ट देखिए, what do you understand by drought. अकाल से आप क्या समझते हैं? बच्चों, जब बहुत लंबे समय तक बारिश नहीं होती है तो खेतों की फसल मारी जाती है। जब फसल मारी जाती है तो उससे अनाज और खाने पीने की कमी हो जाती है और लोग भुखमरी से मरने लगते हैं। ऐसी स्थिति को ही ड्रॉट या अकाल कहा जाता है। आंसर लिखते हैं हम, when there is a little or no rainfall failure of crops occurs. This leads to shortage of food. There can be deaths also due to starvation. This situation is called as drought. Next question C देखिए, what problems do people face in case of a drought. अकाल के समय लोगों को कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ता है? People face problems of crop failure, hunger and deaths in case of a drought. लोगों को फसल का मारा जाना, भुखमरी और मौत जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है।
D. In times of natural disasters like earthquake and flood, when people lose their homes and belongings, what kind of help do they need? जब भूकंप और बाढ़ आती है, ऐसे समय में लोगों का घर और उनका सामान छूट जाता है, उनको इस समय किस आवश्यकता की ज़रूरत होती है? बच्चों, ऐसे समय में उनको रोटी, कपड़ा, मकान और दवाइयों की आवश्यकता होती है। आंसर है they need food, clothes, shelter and medicines. Next question देखिए, यहाँ पर आपको इस चित्र को देखना है और क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। What is the boy and his mother doing in this picture? इस चित्र में लड़का और उसकी माँ क्या कर रहे हैं? बच्चों देखिए, इस चित्र में लड़का और उसकी माँ एक मजबूत टेबल के नीचे छिपे हुए हैं। The boy and his mother are hiding under a table. Question का नेक्स्ट पार्ट देखिए, in which type of natural disaster can this strategy be used as a safety measure and how? किस प्रकार की प्राकृतिक आपदा में यह उपाय हमारी सुरक्षा के लिए इस्तेमाल हो सकता है? बच्चों, हमारी सुरक्षा के लिए इसका इस्तेमाल अर्थक्वेक यानी भूकंप के दौरान हो सकता है, क्योंकि इस तरीके से हम अपने ऊपर गिरने वाली चीज़ों से बच सकते हैं। This strategy can be used as a safety measure in earthquake as it saves us from things falling over us. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें आपको भारत का नक्शा दिया गया है, इंडिया का मैप दिया गया है। यहाँ पर आपको गुजरात राज्य को पहचान करके उसमें अपना पसंद का कोई भी रंग भरना है। ये देखिए, हमने गुजरात को पहचान करके उसमें अपनी मनपसंद का रंग भर दिया है। बच्चों, यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है। बाकी सब्जेक्ट की वर्कशीट्स के आंसर्स के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें।